हाई फ्रेंड्स यूट्यूब में आपको स्वागत है मैं अज इसी सो दिया फ्रेंड्स आज हम पढ़ेंगे कि सी प्लेस प्लेस में टॉकन्स क्या होते हैं टॉकन्स यानि लेक्जिकल यॉनिट्स तो चलिए सीखते हैं यह मैंने टर्बो सी आपन कर दिया फ्रेंड्स टॉकन्स में कीवर्ड्स आते हैं आइडेंट्यूफायर्स आते हैं लिटरल्स आते हैं पंक्चुएटर्स आते हैं ऑपरेटर्स आते हैं इस पीडियो में हम जानेंगी कीवर्ड्स क्या होते हैं तो कीवर्ड दोस्तों सबसे पहले मैं बताते हैं टॉकंस के बारे में यानि जो smallest individual unit होती है प्रोग्राम के अंदर उसको टॉकंस या लेक्जिकल यूनिट कहते हैं जैसे आप देख रहे हैं यहां लिखा है वाइड या मैं लिख दियता हूं फॉर तो इस तरह से ये टॉकंस कहलाते हैं आई यह हम जानते हैं कीवर्ड कीवर्ड क्या होते हैं कीवर्ड वह वर्ड होते हैं जिनका special meaning special meaning reserved होता है programming language के द्वारा तो उनका meaning reserved कर दिया जाता है क्यों कर दिया जाता है यह एक special meaning convey करते हैं language compiler को ठीक है यह एक special उदेशे के लिए reserved होते हैं और इनको कहीं भी यूज नहीं किया जा सकता है जैसे कि normal identifier में अगर आप लेना चाहें तो यह यूज नहीं किये जाएंगे जैसे आए देखते हैं कि keywords क्या होते हैं माली जी मैंने लिया int और यहां मैं देता हूँ variable का नाम जैसे देता हूँ name या age यह मैंने age ले लिया है इंट एक data type है जिसे compiler को message convey करना है कि अब जो हम variable ले रहे हैं age नाम का वो इंट टाइब का है ठीक है तो इंट एक special meaning convey कर रहा है compiler को compiler इसी को समझेगा कि यह जो आप program बना रहे हैं उसके आगे जो लिखा है variable name वो इंट टाइब का है देखिए float आपने देखा कि इसका color भी change हो गया है वाइड सा color हो गया है तो इससे यह इसलिए किया है जिससे यह special keywords को पता चल जाए इसके बारे में हमें पता चल जाए कि keyword है ठीक है यह आसानी हम समझ सकते है floatage यह float role इसी तरह से care name तो keywords एक special meaning रखने है जो compile जैसे कि दोस्तों हम जानते कि हमें कोई एक person है जो हिंदी language जानते है तो हम इसको हिंदी में ही बोलेंगे जो भी हम हिंदी में उससे बात करेंगे चाहेंगे तो वह ंदी में समझ जाए गा और उसको कर लेंगा तो इसी तरह से सबकी अलगलग language होती है अगर आप दो language जानते हैं तो आप दो मैं समझ जाएंगे Hindi और English में अगर आपसे बात कि जाए किसी और में language में बात करूंगा और आपने नहीं समझ पाइंगे इसी तरह से दोसदों computer में होता है C में compiler होता है compiler प्रोग्राम को रीड करता है उसे समझता है और उसमें गलतिया निकालता है आपको बता देता है वो इसलिए करता है कि जब आ गया computer के पास यह file जाएगी CPU के पास ठीक है प्रोसेस होने के लिए उसके पास सही चीज़े जाए तो compiler को आप कैसे समझाएंगे compiler की तो कोई language नहीं है तो compiler को इस तरह से design किया गया है कि उसमें कुछ c language ने कुछ keywords रख दिये हैं जो compiler को समझाते हैं कि यह करना है user करने के लिए बोला है तो वह compiler इन keywords के ही समझता है और आगे processing के लिए file को भेज देता है फिर फाइल प्रोसेस हो जाती है ठीक है तो इस तरह से आगे program चलता है अब आप देख रहे हैं कि मैंने इस एज की जगह मैं इस keyword को लिखता हूं आनि मैं int variable का नाम भी इंट रखता हूं तो यह नहीं हो पाया कि दोस्तों यह देखे white color हो गया तो यह आप इसको identifier की जगह यूज नहीं कर सकते हैं ठीक है जो variable का नेम ले रहे हैं आप उसकी जगह आप यूज नहीं कर सकते हैं इसको ठीक है तो आप कलर से भी पहचान रहे हैं इसको ठीक है तो आई यह मैं थोड़ा से और example आगे बतायता हूं यह देखिए मैं एक line type करता हूं this this is my file तो this is my file देख रहे हैं आप यह green color आ रहा है इसमें कोई भी हमने keyword यूज नहीं किया इसी को मैं लिख देता हूं this is my file दोस्तों यह बता रहा है कि यह दिस देखिए इसने capital में आपने लिखा है टी यह के सेंसिटीव होता है अब देखिए इसने आपने दिस लिखा तो capital टी जो आपने लिखा है वो keyword नहीं है ठीक है दिस और यह आपने जैसे इस मौल में का keyword है यह keyword है ठीक है यह compiler के लिए समझाने के लिए है ठीक है यह compiler इसको पढ़कर समझाएगा कि यह क्या करना है मैंने लिखा this I am in class fifth दोस्तों आप देखिए इसमें जो class है यह class है यह class है जब आप class बनाएंगे तो वहां यह यूज होता है ठीक है तो यह बता रहा है कि यह keyword है तो इस तरह से keyword भी पता चल जाते हैं और वो इनका color आपने देखा white हो गया है इसका मतलब आप इसको यूज नहीं कर सकते हैं इस तरह से keywords होते हैं तो ऐसी keywords होते हैं बहुत सारे अब जैसे आपने देखा इससे क्यों होते हैं क्योंकि class जो keyword था वो class बनाने के ही काम आएगा यूजर उसको समझ जाएगा कि उसको compiler उसको compiler से message कनवे कर रहा है कि यह जो class हम ले रहे हैं यह class का नाम है हम class बना रहे हैं और class का नाम माई class है तो compiler को यह message special message कनवे करने के लिए ये keywords बना जाते हैं जिससे compiler को समझा जाता है compiler उनको को इन्से समझ जाता है message से उनको लिखने समझ जाता है कि user क्या करेगा क्या करना या उसको compiler को क्या करना है इस तरह से दोस्तों कीवर्ड काम करते हैं जैसे वाइड है इसका कलर आप देख रहे हैं ठीक है वाइड सा हो गया है तो यह कीवर्ड है ठीक है यह कीवर्ड है यह आप इसको कहीं यूज नहीं कर सकते हैं ठीक है यह कंपाइलर के लिए कीवर्ड बनाय जाते हैं तब ही हमारा प्रोग् सब्सक्राइब कैसे करेंगे क्या करना है तो उसके लिए कीवर्ड बना जाते हैं जैसे केंच भी एक कीवर्ड है ठीक है फोर कीवर्ड है जब आप लूप बनाते हैं वाइल लूप बनाते हैं वो भी कीवर्ड है ठीक है फोर आप लूप लगाते हैं ये कीवर्ड हो गया है ठीक है वाइल लूप बनाते हैं ये वाइट से हो गया है ठीक है डू वाइल होता है यह देखिए, यह keyword है, ठीक है, यह keyword है, ठीक है, और जैसे आप goto use करते हैं, वो keyword होता है, ठीक है, यह सब keyword होते हैं, ठीक है, यह compiler को समझाने के लिए होते हैं, कि क्या करना है, तो compiler इनको देखता है, इनको पढ़ता है, रीड करता है, समझता है कि user क्या करना चाहता है, ठीक है, तो इस तरह से दोस्तों यह keywords होते हैं, ठीक है, इस वीडियो में हमने टोकन्स का, टोकन्स में, जो, टोकन्स होते हैं, उसमें keyword हमने पढ़ लिया है, और, जैसे आपको एक बताता हूं, try आप जो भी उच करते हैं, दीखें, टी आर वाई, मैंने लिखा, तो यह white हो गया है, क्योंकि keyword है, compiler के लिए, capital टी आर वाई, लिखूंगा, तो यह नहीं हो है, तो, जो keyword होते हैं, वो, आप उसको, सिर्व, compiler को, special message ही convey करना है, तभी वो यूच के जाते हैं, तो इस तरह से दोस्तों आपने पढ़ा कि keywords क्या होते हैं, तो next video में हम पढ़ेंगे, कि identifies क्या होते हैं, और उसमें क्या क्या हम कर सकते हैं, इस तरह से friends आपने, आज की class complete कर लिए, आपने इतना time निकाल लो, उसके लिए भूर्भत धन्यवाद, आप हमें, आप अगर चाहें तो हमें YouTube पर subscribe कर सकते हैं, और lifetime free videos देख सकते हैं, और जादे जादे आप help ले सकते हैं, यह Facebook पर भी आप कर सकते हैं,